हेलो एवरीवन, मैं आपका स्वागत करता हूं Success Tree Defence पर। और आज का हमारा सेशन बहुत ही फायदेमंद उन स्टूडेंट्स के लिए होने वाला है जो अपनी इंग्लिश की प्रिपरेशन को लेकर परेशान है। ठीक है, उन्हें समझ में नहीं आ रहा है कि इंग्लिश की प्रिपरेशन NDA के लिए कैसे करें। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज, अगर आप आज की वीडियो को अच्छे से देखते हैं तो आपके जो मार्क्स हैं इंग्लिश में उसकी एक स्ट्रैटेजी बन जाएगी कि आप 150 प्लस इजीली स्कोर कर सकते हैं। मेरे स्टूडेंट्स ने मैक्सिमम 170 प्लस भी स्कोर किया है, बट आपके लिए on an average 150 plus marks strategy है, जिसमें मैं आपको लेकर के सिलेबस से टाइप ऑफ क्वेश्चंस क्या हैं और क्या आपको करना चाहिए वो सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा और कितने टाइम में आप ये सारी चीजें कर सकते हैं। उसके लिए पहले आप Success Tree Defence को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी ही और वीडियोस भी हम आपके लिए लेकर के आएंगे। हम जल्दी ही एक सीरीज भी शुरू कर रहे हैं आपके लिए, सो that आप NDA 1 2024 के लिए फुल्ली प्रिपेयर हो सके और आप इस एग्जाम को क्रैक कर सके। तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल्स को, ठीक है, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। देखिए, सबसे बड़ी कंफ्यूजन स्टूडेंट के दिमाग में यह है कि सिलेबस कैसे प्रिपेयर करना है, ठीक है। दूसरी कंफ्यूजन यह है कि प्रैक्टिस क्या करनी है। तीसरी कंफ्यूजन यह है कि कितने मार्क्स इंग्लिश में आप डेफिनेटली स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। तीन यहां पर बड़े प्रश्न हैं, ठीक है। We are going to understand each one by understanding the pattern first, ठीक है। तो पहला पैटर्न आपके पास क्या है, general ability test exam pattern. Basically ये होता है गैट, ठीक है। ये है 600 मार्क्स का, ठीक है। जनरल एबिलिटी का जो एग्जाम है that is of 600 marks, सब जानते हैं इस चीज को। और यहां पर टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस क्या है, 150 है, जिसमें से इंग्लिश के आपके पास क्वेश्चंस कितने हैं, 50 हैं। और इंग्लिश का या फिर एक क्वेश्चन यहां पर अगर हम बात करें तो 4 नंबर का है, ठीक है। एक क्वेश्चन कितने नंबर का है, 4 नंबर का है। नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है, नेगेटिव मार्किंग है। एग्जाम ड्यूरेशन आपके पास यहां पर है 2.5 आवर्स, ठीक है जी। क्लियर, कुछ चीजें आपको बेसिक बेसिक क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। 50 क्वेश्चन है, देखो डेफिनेटली यहां से टारगेट क्या करना है, 40 प्लस, ठीक है, 40 प्लस क्वेश्चंस का डेफिनेट टारगेट करना। अगर आप मेरी क्लासेस भी लगा लोगे और मुझसे पढ़े हुए हो तो बहुत सारे स्टूडेंट्स जानते हैं कि लगभग लगभग 35 क्वेश्चंस तो मेरी क्लास से ही आते हैं, क्लास में पढ़े हुए आते हैं, ठीक है। और डेफिनेटली 5% क्वेश्चन जो 5 से ज्यादा क्वेश्चन है वो आप अपने दिमाग से भी कर पाओगे, ठीक है। अब यहां पर इंग्लिश का पैटर्न देखते हैं कि पैटर्न में हमारे पास क्या है। प्रीवियस ईयर एग्जाम में हमारे पास किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आए हैं, ये आपकी प्रिपरेशन को इजी बनाने में हेल्प करता है। देखो, स्पॉटिंग एरर से आते हैं आपके पास 5 क्वेश्चन, ठीक है। कॉम्प्रीहेंशन से आपके पास आए हैं 6 क्वेश्चन, सेलेक्टिंग वर्ड से आपके पास आए हैं 10 क्वेश्चन, Ordering of words in a sentence, इसे सेंटेंस अरेंजमेंट भी बोलते हैं। इससे आए हैं 9 क्वेश्चन, सेंटेंस इंप्रूवमेंट से आए हैं 10 क्वेश्चन, एंटोनिम से आए हैं 5 क्वेश्चन और सिनोनिम्स से आए हैं 5 क्वेश्चन। तो आप देखो 10 क्वेश्चन सीधा वोकैबुलरी से हैं, ठीक है, यहां पर 10 क्वेश्चन वोकैबुलरी के मान सकते हो, सेंटेंस इंप्रूवमेंट में भी 5 क्वेश्चन आप वोकैबुलरी के मान सकते हो। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट यहां पर आपके पास जो सेक्शन बनता है that is of vocabulary, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है? वोकैबुलरी। और सबसे इजी क्या है? कॉम्प्रीहेंशन। सबसे इजी क्या है? कॉम्प्रीहेंशन। इसके लिए आपको कोई रूल याद नहीं रखना है, ठीक है, इसके लिए आपको कोई रूल अलग से याद नहीं रखना है। दूसरा, इसके बाद जो सबसे इजी पोर्शन है वो है स्पॉटिंग एरर्स। जो क्लास में कराऊंगा अगर वो कर लोगे तो 100% कहोगे कि सर का कराया हुआ ही हमारे पेपर में आया है। तो 11 क्वेश्चन ऐसे हैं इस एग्जाम से जो आप डेफिनेटली कर सकते हो और जिसका आपको पता है कि इसके बारे में हमें पढ़ना है, ठीक है। वन थिंग, यहां पर 5 क्वेश्चन आप मान करके चलो कि ये भी आपके, अ, अ, ग्रामर से आएंगे, तो लगभग 5 16 क्वेश्चन यहां से इसके हैं, ग्रामर के हैं, और 21 क्वेश्चंस जो हैं वो आपके पास लगभग किससे बच गए? वोकैबुलरी से बच गए, ठीक है जी। तो 41 क्वेश्चंस तो यही हो गए, 41 क्वेश्चन ये हो गए। बट आप इस पेपर का अंदाजा, ठीक है, for NDA examination you need to analyse most of the questions paper of past year, like you have to understand and basically analyse 2 और 3 इयर्स ऑफ पेपर। एक और पेपर देखते हैं, 2021 का पेपर देखते हैं, उसमें किस तरीके का इंग्लिश का पैटर्न था। देखो, इडियम्स एंड फ्रेजेस के 5 क्वेश्चन आए थे, एंटोनिम्स के 5 आए थे, सिनोनिम्स के 5 आए थे, स्पॉटिंग एरर्स के 5 क्वेश्चन थे, क्लोज कॉम्प्रीहेंशन, क्लोज टेस्ट बोलते हैं हम इसे, ठीक है, cloze test fill in the blanks वाला होता है, ठीक है, फिल इन द ब्लैंक्स वाला होता है, इसमें एक ही पैराग्राफ में आपको 5 ब्लैंक्स मिल जाएंगे। और ऑर्डरिंग ऑफ सेंटेंस, वही सेंटेंस अरेंजमेंट या paragraph arrangement, reading comprehension 10, fill in the blanks 10। Fill in the blanks ये 5 क्वेश्चन मान के चलूंगा कि वोकैब के आते हैं, और 5 क्वेश्चन मान करके चलेंगे सभी के सभी कि ये ग्रामर के हैं, ठीक है। तो दोनों पर बेस्ड होता है ये फिल इन द ब्लैंक्स, याद रखेंगे। 5 क्वेश्चन यहां से हो गए, ठीक है, आ, 5 यहां से हैं, 5 यहां से हैं, 20 क्वेश्चन फिर से आप देखो वोकैबुलरी के, ठीक है, सीधा सीधा 20 क्वेश्चन किसके हैं? वोकैबुलरी के हैं। यहां पर स्पॉटिंग एरर्स के 5 क्वेश्चन हैं, ठीक है, you can understand के ऑर्डरिंग ऑफ सेंटेंसेस, यहां पर ग्रामर के क्वेश्चंस थोड़ा सा कम हो गए हैं, आपके पास 5 क्वेश्चन हो गए, 5 से 8 क्वेश्चन मान करके चलो कि ग्रामर के हो गए। रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन का नंबर ऑफ क्वेश्चन यहां पर बढ़ गया है, तो रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन जो कि मैंने आपको बताया था कि सबसे इजी टॉपिक होता है, यहां पर आपके पास उससे 10 क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है, क्या आ रहे हैं? 10 क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है।
तो आपको डेफिनेटली एक आइडिया मिल गया, पिक्चर मिल गई कि ये हमारे पास पॉइंट है, ठीक है, ये हमारे पास टॉपिक्स हैं जिनसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। अब आपको इन्हीं को प्रिपेयर करना, इसके अलावा आपको कुछ प्रिपेयर नहीं करना। अगर आप कहते हो ना कि सर मुझे ये करा दो, ये करा दो, उसका कोई फायदा ही नहीं है, ठीक है। आपको पता चल गया ना, most important is vocabulary, second most important is reading comprehension, third most important is grammar, ठीक है जी। तो यहां पर सबसे पहले तो मैं आपको, अ, आइडिया देता हूं कट ऑफ का। 2022 में जो कट ऑफ गई है वो 360 के आसपास गई है, 2021 की एक्सपेक्टेड कट ऑफ भी इतनी ही रही है, ठीक है। रिटन एग्जामिनेशन की, फाइनल एग्जामिनेशन की आप यहां पर देख सकते हैं। तो 360 में से अगर आप यहां पर 180 टारगेट कर रहे हैं, you will get easily 160 plus और 150, तो आप देख सकते हो कि आपको बाकी के एग्जाम में कितना सिर्फ स्कोर करना रह जाता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज समझ में आ गई, क्लियर हो गया, ठीक है। पूरी कट ऑफ में रिटन एग्जाम की आप अगर 150 इंग्लिश में स्कोर कर लेते हैं तो आपके पास 400 नंबर का पोर्शन अभी भी बचा हुआ है, ठीक है। उसमें आपको सिर्फ और सिर्फ 50 टू 60% स्कोर करना है। That's why students prepare well and they plan it in advance, right. समझ में आ गया? तो आप कहां लैग करते हो वो क्लैरिटी मिल गई, आपको क्या प्रॉब्लम आती है और किस तरीके से प्रिपेयर करना है वो आपको पता चल गया। नाउ लेट्स अंडरस्टैंड क्या आप कर सकते हो विद इन 5 टू 6 मंथ्स, ठीक है। 5 टू 6 मंथ्स में क्या करना है, देखो मैं बताता हूं। सबसे पहले you should be very good at reading, क्योंकि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चंस आ रहे हैं। Newspaper reading most important thing, newspaper reading daily 15 minutes. 15 minutes अगर आप नहीं करोगे या 20 मिनट्स नहीं करोगे तो आपको बाद में पछताना पड़ेगा, ठीक है, पहली चीज। दूसरा, राइट वोकैबुलरी वर्ड्स, ठीक है, यहां से आपको वर्ड्स लिखने हैं, वर्ड्स नोट डाउन करने हैं, ठीक है। Plus previous year question paper से जो वोकैबुलरी मिल रही है, ठीक है, आपको उसे प्रिपेयर करना है। Now vocabulary prepare करने का तरीका ये नहीं होता कि आपको एक क्वेश्चन दे दिया है और वही आप पढ़ रहे हो, ठीक है, नहीं, ऐसा नहीं है। आपको क्वेश्चन प्रिपेयर करना है, उसके चार ऑप्शंस भी प्रिपेयर करने हैं। क्वेश्चन, उसके चार ऑप्शन, अगर वो आप प्रिपेयर करोगे तब जाकर के वो कंप्लीट क्वेश्चन प्रिपेयर होगा, क्योंकि वो ऑप्शन किसी और क्वेश्चन में आ सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपके पास वोकैबुलरी कंप्लीट होगी। जो भी आप वर्ड लिख रहे हो उसका आपको एक सिनोनिम ढूंढना है और एक एंटोनिम ढूंढना है, ठीक है जी, ये डेफिनेट है। प्लस इडियम्स एंड फ्रेजेस, जब मैं क्लास में कराता हूं तो किसी भी बच्चे को इसे रटने की जरूरत नहीं पड़ती, इडियम्स एंड फ्रेजेस को रटने की जरूरत नहीं पड़ती। I make students learn these idioms and phrases in a story format. ठीक है, इडियम और फ्रेजेस की एक हिडन मीनिंग है और एक लिटरल मीनिंग है। हम उन दोनों के बीच कनेक्शन ज्वाइन करते हैं और वहां से समझने की कोशिश करते हैं what can be the real meaning of idiom and phrase. ठीक है जी, ये हो गया। अब यहां पर आपको दो चीजें क्लैरिटी से पता चल गई हैं, रीडिंग, ठीक है, वोकैबुलरी। एक और चीज यहां पर जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। देखो स्पेसिफिकली ये एग्जाम में नहीं पूछा जा रहा है, बट वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन अगर आप कर लेते हो तो ये एक हिडन एजेंडा है जिसके थ्रू आपकी वोकैबुलरी बढ़ जाती है। और ऐसे बहुत सारे words fill in the blanks में आते हैं, फिल इन the blanks में वोकैबुलरी भी आती है और ग्रामर भी आती है, जैसा कि हमने देखा। तो उसके बेसिस पर आप वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन की हेल्प ले सकते हो और इससे डेफिनेटली आपको तीन से चार क्वेश्चन करने में हेल्प मिलेगी। तो ये एक हिडन टैलेंट हो सकता है आपके पास, एजेंडा हो सकता है जिसके थ्रू आपकी वोकैबुलरी बढ़ रही है, राइट। उसके बाद बचता है ग्रामर, ठीक है, उसके बाद आपके पास बचता है ग्रामर। अब इसके लिए मैं आपको एक तरीका बताता हूं। पांच टॉपिक हैं जो आपको करने हैं, ठीक है। सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, ठीक है, अगर आपने ये कर लिया तो यहां से आपको हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे। नाउन है, प्रोनाउन है, ठीक है जी, एडजेक्टिव है और टेंसेस है, ठीक है। पांच टॉपिक ये कर लो, आपको ग्रामर में पांच में से अगर ग्रामर के दस क्वेश्चन आ रहे हैं तो लगभग लगभग छह से सात क्वेश्चन इन टॉपिक से मिल जाएंगे, इसके बाहर नहीं करने की जरूरत है। तो आप देख सकते हो <coughs> कि आपका लगभग लगभग सारा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। Then it comes to practice. उसके बाद प्रैक्टिस का नंबर आता है। प्रैक्टिस करोगे तो क्लैरिटी मिलेगी कि आप कितने पानी में हो। प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। This syllabus can be prepared easily, you can say that ये टू मंथ्स में कवर हो सकता है सारा, ठीक है, टू मंथ्स में। वोकैबुलरी is unending, ठीक है, वोकैबुलरी चलती रहेगी, याद रखना। अगर उसके बाद आपने प्रैक्टिस शुरू नहीं की, ठीक है, प्रैक्टिस शुरू नहीं की, स्पेसिफिकली प्रैक्टिस, तो आपका इंग्लिश में स्कोर आ, मैं कहता हूं कि ऑन एन एवरेज हंड्रेड टू one twenty रहेगा, इससे ज्यादा कभी भी नहीं हो पाएगा, क्योंकि नंबर लाने में मुश्किल नहीं होती, उनको बढ़ाने में मुश्किल होती है। वन ट्वेंटी से वन सिक्सटी ले जाना है तो उसमें आपको एनालाइज करना पड़ेगा, टेस्ट देने पड़ेंगे। प्रैक्टिस एक बार अगर आप वन मंथ कर लो इंग्लिश की, ठीक है, तो डेफिनेटली यहां से हेल्प मिलेगी। उसके बाद फोर्थ मंथ में, ठीक है, फोर्थ मंथ में आप क्या करते हो, टेस्ट सीरीज शुरू करते हो स्पेसिफिकली, ठीक है, वहां से एनालाइज करते हो, ठीक है। एनालिसिस क्या होगा कि कितने मार्क्स आ रहे हैं और कितने नहीं आ रहे हैं। जब आप इस लेवल पर पहुंचोगे तब आप अपने आप को इंप्रूव करने की कोशिश करोगे। Here you need guidance, specific guidance यहां पर चाहिए। फोर्थ मंथ में आपको गाइडेंस चाहिए। अगर आप ऐसे प्रिपेयर करते हो तो 100% अगले दो महीनों में you will be a better material और better student, better aspirant who can get 150 plus marks in NDA within first attempt. ऐसा नहीं है कि आपको दो तीन अटेम्प्ट लगेंगे, नहीं, पहले अटेम्प्ट में आपको गारंटेड 150 प्लस मार्क्स मिलेंगे if you follow this process. और ऐसे बहुत कम लोग होते हैं जो इस प्रोसेस को फॉलो करते हैं। और NDA मजाक नहीं है, ठीक है, NDA मजाक नहीं है। आपको हार्ड रूटीन्स फॉलो करने पड़ते हैं फ्रॉम द वेरी स्टार्टिंग, ठीक है। आपको इनिशियली अपनी प्रिपरेशन में हार्ड स्टेप्स लेने पड़ेंगे, उसके बेसिस पर ही आप आगे जाओगे, ठीक है, क्योंकि वहां पर भी लेने, राइट। तो this is the first step. English में अगर आप 160 ले आते हो, 150 प्लस ले आते हो, तो आपके चांसेस बेटर हो जाते हैं एग्जाम क्रैक करने के। क्लियर हुआ, समझ में आ गया? ठीक है जी। आई होप के फोर्थ और फिफ्थ मंथ की आपके पास स्ट्रैटेजी क्लियर है, ठीक है। And within six months you can clear this examination. English में आपके 150 प्लस मार्क्स आ सकते हैं, ठीक है। बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैंने जो आपको बताई है दैट इज वोकैबुलरी, उसके बाद reading comprehension, then there is grammar. तो बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं, ग्रामर किससे सोच करके डर जा, डर जाते हैं। नहीं नहीं भाई, आपको वोकैबुलरी पर ज्यादा ध्यान देना है, ठीक है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, तो प्लीज डोंट फॉरगेट इट। और अगर आपको ये स्ट्रैटेजी पसंद आई है तो do like it, share it with your friends and do subscribe our YouTube channel Success Tree Defence. हम जल्दी ही आपके लिए एक कंप्लीट सीरीज लेकर के आएंगे, कैसे आप अपने मार्क्स बढ़ा सकते हैं, कैसे आप बिल्कुल जीरो से हीरो तक की प्रिपरेशन कर सकते हैं। याद रखिएगा, NDA मजाक नहीं है, आपको सीरियसली लेना है, ठीक है। And if you take it seriously for the next six months, ठीक है, आपको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है कि आप इस एग्जाम को क्लियर कर पाए, ठीक है जी। Then thank you very much, जय हिंद।